तो वेलकम है दोस्तों, नमस्कार है आप सभी का। आज हम लोग बात करने वाले हैं skmu Dumka university का semester 3 का सेक पेपर के बारे में, ठीक है। और ये सेशन काम देगा आपका 22 26 और 23 27 दोनों का। साथ ही अगर 24 28 वाले जब semester 3 में जाएंगे, अगर syllabus चेंज नहीं हुआ रहेगा तो यही आपका ये भी काम देगा, ठीक है। और अगर बीच में चेंज हो जाता है syllabus तो आपका ये काम नहीं देगा। फिलहाल 22 26 और 23 27 सेशन के लिए ये हम देख रहे हैं, ठीक है। और ये semester 3 में आपका एक कंपलसरी पेपर होता है सेक पेपर, ठीक है। क्या पेपर है? सेक पेपर, जो सभी को रखना होगा। सेक, इसका फुल फॉर्म होता है SEC से स्किल एनहेंसमेंट कोर्स, ठीक है। इसमें बहुत सारे सब्जेक्ट ऑफ वैरायटी होते हैं जिसमें से आपको किसी एक सब्जेक्ट को चुनना होता है, ठीक है। चलिए पहले हम लोग सब्जेक्ट देखते हैं, उसके बाद आपको क्या बेटर लगेगा वो आपको रखना है। syllabus देख लेते हैं पहले सबका। पहला देखते हैं हम आधार संस्कृत का, ठीक है। तो आधार संस्कृत पेपर का टाइटल नाम है आधार संस्कृत, semester 3 सेक पेपर में। इसमें आपको पढ़ना है आधार संस्कृत में, और ये फुल मार्क्स आपका 75 मार्क्स का आएगा, पास करने के लिए 30 नंबर लाना होगा, ठीक है। तो ये देखिए आधार संस्कृत में आपके ये टोटल 5 गो दिया गया यूनिट, ये आपको पढ़ने होंगे, ठीक है। भारतीय संस्कृत, दर्शन, सामान्य अध्ययन, ये सारी चीज़ें हैं, आप लोग पढ़ लीजिएगा। अगर आप इसको रखते हैं तो आपको ये पढ़ना होगा। और अगर आप बुक खरीदना चाहते हैं तो देखिए ये बुक्स दी गई नाम, इनमें से आप किसी भी एक बुक को खरीद के पढ़ सकते हैं, ठीक है। लेकिन ये बहुत मोटे-मोटे बुक होते हैं, आप चाहें तो इनका प्रत्येक यूनिट को टॉपिक वाइज गूगल पे सर्च करके भी पढ़ सकते हैं, वो सबसे बेटर ऑप्शन रहेगा अकॉर्डिंग टू मी। नेक्स्ट देखते हैं तो अगला आता है यहाँ पे, और सेक पेपर का नाम है आपका ये वाला paper, communication in professional life, ठीक है, यानी कि संचार आपके व्यक्तिगत जीवन में, ठीक है, व्यक्तिगत जीवन में सं-, संचार, ठीक है, कम्युनिकेशन, संप्रेषण, हिंदी में संप्रेषण बोलते हैं, ज़्यादा अच्छा रहता है संचार से। तो personal life, व्यक्तिगत जीवन में संप्रेषण, ठीक है। इसमें आपको क्या-क्या पढ़ना है तो देखिए यहाँ पे है यूनिट वाइज, पहला यूनिट है ये देखिए यूनिट 1, देन आता है आपका यूनिट 2, ठीक है। इसमें आपको पढ़ना है कम्युनिकेशन क्या होता है, प्रोफेशनल कम्युनिकेशन क्या होता है, लोगों से किस प्रकार बातें करनी चाहिए, बिजनेस पर्पज़ से किस तरह से बातें करनी चाहिए, ठीक है। आपको यही सारी चीज़ें इसमें सीखने को मिलेंगी। टोटल 5 यूनिट पढ़ने हैं यहाँ तक, ठीक है। फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, जितना भी सोशल मीडिया है वहाँ पे कैसे बात करें, इंटरव्यू में कैसे बात करें, ये सारी चीज़ें आपको इसमें पढ़ना है प्रोफेशनल कम्युनिकेशन में, ठीक है। दूसरा सब्जेक्ट हो गया। तीसरा देख लेते हैं तो तीसरा आता है हमारा यहाँ पे digital marketing, आप इसे भी रख सकते हैं सेक पेपर में।
ठीक है। digital marketing ऑनलाइन आज लोग सब कोई मार्केटिंग कर रहा है, फ्लिपकार्ट हो चाहे अमेजोन हो चाहे मिंट्रा हो चाहे कोई अदर प्लेटफॉर्म हो, ठीक है। तो हम लोग digital marketing सब कोई परचेज करते हैं, ऑनलाइन सामान मंगवाते हैं, ठीक है। Unit one, unit two, unit three इस तरह से आपको पढ़ने हैं। यहाँ पे चार गो यूनिट। पहला देखिए इसमें पढ़ना है unit one, fundamental of digital marketing क्या है, ठीक है, ऑनलाइन व्यापार क्या है, इन सब के बारे में पढ़ना है। कैसे करते हैं digital marketing, क्या प्रोसेस होता है, एसईओ कैसे किया जाता है यानी कि सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन कैसे किया जाता है, गूगल, ठीक है, फ्लिपकार्ट, इन सब का यहाँ पे एग्जांपल देके समझाया जाएगा, कैसे खरीदा जाता है, कैसे बेचा जाता है, ये सारा प्रोसेस इसमें आपको पढ़ना है digital marketing का, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो digital marketing के बाद हमारा नेक्स्ट आता है, अरे digital marketing का दो बार रिपीट हो गया है ना syllabus को, हाँ तो digital marketing को दो बार इन्होंने रिपीट कर दिया है, कोई बात नहीं, आगे देखते हैं। अगला है हमारा सेक पेपर नेक्स्ट। तो इसमें आपको पढ़ना है सेक पेपर में spoken english. अगर आप रखते हैं सेक पेपर में spoken english तो आपके क्या क्या पढ़ना होगा, चलिए देखते हैं। spoken english में आपको पढ़ना होगा यूनिट वन वोकेबुलरी है, ठीक है। इसमें आपका word information, synonym, antonyms, one word substitution, phrase, idiom phrase, ठीक है। और यूनिट वन वाला ये वाला है, यूनिट टू में बोल रहा था, यूनिट वन इसमें आपको मीनिंग पढ़ना होगा, ठीक है। और यहाँ पे कुछ दिया है कम्युनिकेशन बैरियर, कम्युनिकेशन कैसे बातचीत करना चाहिए लोगों से, ठीक है। स्किल्स, स्पीकिंग स्किल्स के बारे में फिर आपको पढ़ना है, ठीक है। और अंतिम है आपका बेसिक ग्रामर एंड प्रोनाउंसिएशन के बारे में, ये आपका कम्युनिकेशन स्किल में पढ़ना है, ठीक है। कम्युनिकेशन spoken english में अगर आप रखते हैं spoken english को तो ये आपके चार गो यूनिट पढ़ने होंगे, ठीक है। टाइम एंड टेंस भी पढ़ना है, एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस भी पढ़ना है, ठीक है। तो जो लोग इंग्लिश रखना चाहते हैं उनके लिए ये है। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट। तो अगला आता है हमारा यहाँ पे सेक पेपर, और इस पेपर का नाम है आपका, इसमें क्या सब्जेक्ट रखा गया है, intellectual property right, ठीक है। इस पेपर का नाम है intellectual property right. तो देखिए ये अधिकार के बारे में आपको जनरली इसमें आपको पढ़ना है intellectual property राइट्स में, ठीक है। और इसमें पढ़ना है introduction to IPR, meaning of property, origin, nature, ठीक है। फिर आपको व्यापार के बारे में पढ़ना है, व्यापार किस तरह से करना है, उनके क्या अधिकार होते हैं, उपभोक्ता क्या अधिकार होता है, ठीक है। कॉपीराइट क्या होता है, ट्रेडमार्क क्या होता है, ठीक है, डिजाइन क्या होता है, आईटी क्या होता है, आईटी एक्ट क्या है, डिजिटल सिग्नेचर क्या होता है, ई गवर्नेंस क्या होता है, इन सब के बारे में इसमें आपको पढ़ना है। ई कॉमर्स क्या होता है, ठीक है। अगर आप intellectual property राइट्स को रखते हैं तो आपको ये पांच टॉपिक पढ़ने होंगे, ठीक है। यहाँ से लेकर के पूरा यहाँ तक पांच टॉपिक आपको पढ़ने होंगे, ठीक है।
आगे देख लेते हैं नेक्स्ट, तो अगला आता है संथाली। देखिए मेरा एक सजेशन होगा कि अगर आप संथाली भाषा बोल नहीं सकते हैं, ठीक है, तो आप संथाली को ही चुनें, क्योंकि संथाली जो आपका आएगा ना वो आपका देवनागरिक भाषा में ही आएगा, देवनागरी लिपि का होगा, लेकिन पढ़ने हैं तो संथाली पढ़ाएगा, ठीक है। ये जो टेक्स्ट होगा आपका देवनागरी लिपि का रहेगा, बाकी सब आपको संथाली से ही पढ़ना है। तो देखिए संथाल परगना में मैक्सिमम कैंडिडेट संथाली बोल नहीं सकते हैं, तो अगर आप संथाली बोल नहीं सकते हैं तो संथाली को चुनिए, क्योंकि इसमें आपको ज़्यादा मार्क्स भी मिलेगा और इजी भी रहेगा, ठीक है। तो देखिए संथाली में क्या क्या पढ़ना है, अगर आप सेक पेपर में संथाली को रखते हैं तो इसमें आपको पढ़ना है ये चार गो यूनिट। पहला यूनिट है आपका उच्चारण, ठीक है, आखर मतलब संथाली के जितना भी अक्षर है वगैरह है, संथाली शब्दावली वोकेबुलरी वगैरह पढ़ना है, ठीक है, उल्टा शब्द सही शब्द। नेक्स्ट आपको पढ़ना है यहाँ पे लिंग के बारे में, वचन के बारे में, संज्ञा नहीं सर्वनाम के बारे में, ठीक है, विशेषण के बारे में। नेक्स्ट संथाली हॉड़ सेरम पढ़ना है, और फिर पढ़ना है आपको पाढ़ाक सिंग्स और नाहक लोक कथा संग्रह। फिर आपको पढ़ना है पाढ़ाक हिंस एंड झारकाओ गे के बारे में, ठीक है। और यूनिट फोर है आपका ओचोन ओलोक सॉरी ओनोल ओलोक निबंध लेखन के बारे में पढ़ना है, आवेदन पत्र के बारे में पढ़ना है, चिट्ठी लेखन के बारे में पढ़ना है, ठीक है। ये सब बारे में पढ़ना है। अगर आप संथाली रखते हैं तो बस ये छोटा सा यूनिट है, चार गो यूनिट, इतना ही पढ़ना है। और अगर आप संथाली बोल नहीं सकते तो रखिए ना यार, ठीक है, इसमें अच्छा है बाकी सभी से। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। तो संथाली के बाद यहाँ पे अगला हमारा संस्कृत है, इससे अभी आप रख सकते हैं। संस्कृत दो प्रकार का है, एक आपका वो वाला संस्कृत है सबसे ऊपर में, और ये आपका संस्कृत है स्पोकन संस्कृत, ठीक है, यानी कि संस्कृत संभाषण। और इसमें आपको जो पढ़ना है इसका बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा, देख रहे हैं इसका बहुत लंबा है एकदम यहाँ तक, मतलब आठ गो पेज में है, ठीक है। तो इसको नहीं रखना होगा। संस्कृत अगर रखना भी चाहते हैं तो ऊपर वाला को रख सकते हैं अगर आपको बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है तो, नहीं तो संस्कृत से वैसे संथाली इजी है, ठीक है। संथाली रखिए, या फिर अगर आप संथाली नहीं सकते हैं तो इंग्लिश सकते हैं तो spoken english रखिए, अदरवाइज digital marketing रख सकते हैं, ठीक है। बस ये तीन में से कोई एक चुन लीजिए। सबसे पहला प्रेफरेंस संथाली को दीजिए। संथाली अगर आप नहीं सकते हैं और इंग्लिश भी नहीं सकते हैं तो फिर आप digital marketing को दीजिए, ठीक है। और digital marketing भी नहीं सकते हैं तब आप spoken english वाला चुन सकते हैं, ठीक है।
बाकी आपकी मर्जी, आप किसी को भी रखें, मुझे उससे कोई ऐतराज़ नहीं। हाँ, ये भी अच्छा है, कम्युनिकेशन इन प्रोफेशनल लाइफ, ये भी आपका अच्छा सब्जेक्ट है। इसको भी मैं बोलूँगा कि सेकंड रैंक इसको भी रख सकते हैं। अगर आपको आ, संथाली पसंद नहीं आता है तो ये भी आप रख सकते हैं, कम्युनिकेशन इन प्रोफेशनल लाइफ, इस ये भी अच्छा है, ठीक है। बाकी जो भी रखें आप अपना समझ के रखें। ये पच्चीस पेज का PDF है, मैं पच्चीस पेज का PDF आपको दे रहा हूँ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। semester 3 में ये आपके काम में आएगा और ये आपका पचहत्तर मार्क्स का आएगा, ठीक है। किस तरह से आएगा क्वेश्चन वो भी मैं बता देता हूँ। देखिए, आपका पेपर जो रहेगा दो भागों में बटा रहेगा, group A and group B. Group A में आपका एक मार्क्स वाले पाँच और पाँच मार्क्स वाले दो, यानी कि ग्रुप ए आपका पंद्रह मार्क्स का रहेगा और ग्रुप बी रहेगा आपका साठ मार्क्स का, जिसमें से पंद्रह मार्क्स वाले टोटल छः क्वेश्चन आएंगे, जिसमें से किसी चार को बनाना होगा, ठीक है। तो ये आपका पचहत्तर नंबर इस तरह से बांटा जाएगा। देखिए, आपको जो चुनना है चुन सकते हैं। संथाली का पेपर देवनागरी लिपि में आएगा, बाकी जितने भी पेपर हैं हो सकता है वो आपका इंग्लिश में ही आए, ठीक है। तो देख लीजिए आपको जो अच्छा लगे। ये इंग्लिश में ना आकर दोनों भाषा में आएगा तो बहुत अच्छा रहेगा। बाकी देखिए क्या होता है, क्योंकि यूनिवर्सिटी लोग बहुत आजकल गद्दारी करता है। क्या करता है कि पेपर को जो है ना इंग्लिश में ही दे देता है, ये नहीं सोचता है कि उसमें हिंदी मीडियम के भी बच्चे हैं, ठीक है। तो मैं कहूँगा संथाली को रखिए, नहीं समझ में आता है तो कम्युनिकेशन और spoken personal life वाला रख सकते हैं, चाहे digital marketing, ठीक है। चलिए, जो भी रखना है आप अपना सोच समझ के रखें, जो आपको आसान लगे उसी को रखना है, ठीक है। PDF मैं वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ से चाहे तो इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। बाय।